लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए tv1india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।
BJP के बाहरी विधायकों का सपना चकनाचूर, न खुदा ही मिला न विसाले सनम, अब जाएं तो कहां जाएं। विरोधी पार्टियों से दल बदलकर भाजपा के टिकट पर चुनाव जीते और मंत्री बनने का ख्वाब देख रहे नवी मुंबई क्षेत्र के विधायकों की हालत ऐसी हो गई है कि न खुदा ही मिला न विसाले सनम, न इधर के हुए न उधर के। यह हालत तब पैदा हुई जब बहुमत हासिल करने के बाद भी shivsena और भाजपा राज्य में सरकार बनाने में फेल हो गई। cm पद को लेकर चले घमासान ने दोनों दलों को सत्ता से बेदखल कर दिया। ऐसे में कांग्रेस का पंजा ncp का घड़े ठुकराकर जीते भाजपा विधायकों का मंत्री बनने का सपना चकनाचूर होता दिख रहा है। ncp और कांग्रेस ने सरकार बनाने का दावा कर ऐसे विधायकों की नींद हराम कर दी है। पंद्रह वर्षों तक राष्ट्रवादी कांग्रेस का झंडा बुलंद करने वाले पूर्व मंत्री ganesh naik ने जब से घड़ी छोड़ी है तभी से उनके लिए मुश्किल घड़ी आ गई है। पहले भाजपा ने टिकट काटा, फिर बेटे के सीट से चुनाव जीते, लेकिन इतना होने के बाद भी मंत्री बनने का सपना टूटता नजर आ रहा है। पर सबसे बड़ा सवाल पचपन नगर सेवकों के साथ पूरे कुनबे के भविष्य का भी है, जिनके लिए ganesh naik ने कई सपने सजा रखे थे। 2014 में कांग्रेस छोड़कर भाजपा में आए पनवेल के विधायक prashant thakur ने इस बार जीत की हैट्रिक लगा ली है। उनके समर्थक दावा कर रहे थे कि prashant thakur इस बार राज्य में मंत्री जरूर बनेंगे, लेकिन समर्थकों का सपना भी चूर-चूर हो रहा है। 2014 में ही ncp को ठुकराकर दूसरी बार धमाकेदार जीत हासिल करने वाली BJP विधायक manda mhatre भी सरकार नहीं बनने से परेशान हैं। उन्हें पंकजा मुंडे की जगह मंत्री बनाए जाने की पूरी संभावना थी, लेकिन उनका भी ये सपना धराशायी हो रहा है। विरोधी पार्टियों से दल बदलकर भाजपा के सीट पर चुनाव जीते और मंत्री बनने का ख्वाब देख रहे नवी मुंबई के विधायकों का सपना चकनाचूर होता नजर आ रहा है। ऐसे में कभी वो भाजपा तो कभी ncp तो कभी वो खुद की तकदीर को कोस रहे हैं कि आखिर अब वो किधर जाएं। कैमरा पर्सन प्रकाश धूपे के साथ Anjali Chaubey, TV1 India. Bureau report, TV1 India.